Hollywood Silver Screen presenting Openheimer कहानी की शिरुवात में हम एक scientist को court में देखते हैं जिसका नाम Openheimer होता है जिस पर case चल रहा होता है और तभी scene shift होता है और कहानी flashback में चली जाती है जहां हम government ACC के head officer Lewis को देखते हैं जहां हमको पता चलता है कि Lewis नहीं Openheimer पर case किया है जिसके बाद एक बार फिर से scene shift होता है और हमको present time का scene दिखाय जाता है जहां कोट रूम में कुछ लोग ओपन हैमर से पूछताच कर रहे होते हैं क्योंकि ये वक्त World War 2 का होता है और 1945 में 6 और 9 अगस्त को हिरोशीमा और नागा साकी पर बॉम गिराये गई थे जिसमें ओपन ह आइमर अपने बारे में सब कुछ शुरुवात से बताने लगते हैं कि उन्होंने physics में PhD जर्मनी से की थी और तभी कहानी shift होती है और हमें उनके college का scene दिखाय जाता है जहां जब teacher उनको पढ़ा रहे होते हैं तो उनका ध्यान कई और होता है उनके दिबाग में बस atomic energy घूम पर उसी दिन नील भोर नाम के एक famous physicist का lecture होने वाला था जिसको ओपन हाइमर मिस नहीं करना चाता था पर सजा के चलते उनको आज class में ही रुकना था जिस वजह से ओपन हाइमर को बेहत गुस्सा आता है वो अपने teacher के apple में poison को inject करके नील भोर के lecture को attend करने के लिए चला जात और जब नील भोर का lecture खतम होता है तो वह वहां बैटी audience से ये कहता है कि अगर आपको कोई सवाल है तो आप उनसे पूछ सकते हैं जिस पे मौका पाते ही ओपन हाइमर उनसे एक question पूछता है जो atomic energy से related होता है जिसके अगले ही दिन नील भोर ओपन हाइमर के college पहुच जाता है जहां वो ओपन हाइमर की बहुत तारीफ करते हैं क्योंकि नील भोर ओपन हाइमर के atoms के बारे में knowledge और interest से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे साथी वो वहां ओपन हाइमर से कहते हैं कि तुम्हारा दिमाग बहुत शार्प है पर तुम्हें अपने theories पर और ज़् से shift होता है और कहानी present day में दिखाए जाती है जहां लुइस से ओपन हाइमर के बारे में पूछा जाता है वो court में ये बताता है कि उनकी मुलाकात 1947 में हुई थी और तब तक ओपन हाइमर काफी famous हो चुका था लुइस खुद ओपन हाइमर को AAC department का का काम समालने को कहते हैं और उनको सब चीजों के बारे में बताते हैं जहां पर हम Einstein को भी देखते हैं जिसकी बाद लुइस और ओपन हाइमर के बीच में कुछ बाते होती हैं जहां लुइस ओपन हाइमर से AAC department के काम को समालने के लिख हैते हैं असल में AAC department ओपन हाइमर के Manhattan project के बाद का नया hydrogen bomb बना आने वाली team को lead कर चुके थे Lewis उसको ये काम देना चाहता था पर ओपन हाइमर लुइस को इस काम को करने से इनकार कर देता है और तब से Lewis और ओपन हाइमर के बीच रिष्टों में दरार पढ़ने लगती है तब Lewis उस पर case कर देता है वो हर हालत में ओपन हाइमर को सबक सिख चाहता था वो उसको बदनाम करना चाहता था जिसके बाद ओपन हाइमर से भी कुछ सवाल जवाब किये जाते हैं जिस पर ओपन हाइमर अपने आगे की कहानी उनको सुनाता है कि अपनी studies कंप्लीट करने के बाद वो University of California में टीचर की जॉब करने लगा जहां पर उसकी मुल जाकात जीन नाम की एक लेडी से होती है जो कि एक communist है उनके बीच में वहाँ पर कुछ बाती होती है और उन दोनों के सोच और विचार एक जैसे होते हैं जिससे वो दोनों एक दूसरी के करीब आ जाते हैं और intimate होने लगते हैं इसी दोरान ओपन हाइमर वहाँ पर रखी ए जो atomic bomb पर physical experiments कर रहा था जहां एक तरफ ओपन हाइमर के theories गलत साबित हो रही थी वहीं दूसरी ओर ओपन हाइमर के physical experiments काम्याब हो रहे थे जिसके साथ ओपन हाइमर अपनी research को जारी रखता है उसे समझ आ जाता है कि atom के टुकडे और उनके particles का fusion करके किसी भी तरह का bomb बनाना possible है और ऐसे ही देखते देखते ओपन हाइमर American scientist के बीच में अपनी research के दम पर famous हो जाता है अब कुछ साल बीच जाते हैं और एक दिन ओपन हाइमर की मुलाकात किटी नाम की lady से होती है जहां किटी ओपन हाइमर की atomic theory से काफी जादा impress हो जाती है उनके बीच relation बनने लगता ह हाला किटी पहले भी दो बार शादी कर चुकी है पर ओपन हाइमर और किटी के बीच में प्यार भढ़ने लगता है वो शादी कर लेते हैं वहीं हम ओपन हाइमर को gene के साथ भी देखते हैं जिसके साथ वो पहले से relation में था जिदर gene ओपन हाइमर से उसके साथ रहने को कहती ह क्योंकि उस वक्त जीन की हालत ठीक नहीं होती है वो mentally unstable हो चुकी है और उसकी condition खराब है पर उपन हायमर जीन से ये कहता है कि अब उसकी शादी हो चुकी है और वो जीन के साथ नहीं रह सकता इसलिए वो जीन से break up कर लिता है जिसके कुछ सालों बाद अचानक से उपन हायमर के office में युएस जनरल लेसली ग्रोवस आ जाते हैं जो उसको बताते हैं कि उन्होंने उपन हायमर की बहुत तारीफ सुनी है और वो यहाँ पर उससे एक project के सलसले में मिलने आये हैं क्योंकि उनको पता चला है कि रशिया भी atomic energy और atomic bomb बनाने पर काम कर रहा है और अगर उन्होंने हमसे पहले atom bomb बना लिया तो वो कुछ भी कर सकते हैं जिसके बाद महाविनाश होना तैह होगा इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अमेरिका के लिए atomic bomb बनाओ जिसके लिए ओपन हाइमर मान जाता है पर अब इस काम के लिए उन्हें काफी सारा पैसा एक बहुत बड़ी जगा और एक बहतरीन scientist team की ज़रूरत थी जिसमें उनको 3-4 साल का समय लगने वाला था अब उनके पास scientist की एक पूरी team थी और उन्होंने लॉस एलमोस नाम की जगह पर atomic bomb बनाने का काम शुरू कर दिया ऐसे ही कुछ महीने बीच जाते हैं जहां एक दिन Edward Teller नाम का scientist अपनी equation की theories लेकर उसके पास आता है और उनको बताता है कि अगर atomic energy के अंदर जरा भी गलती होती है तो वहां एक black hole create हो सकता है जो अपने आसपास की सभी चीज़ों को अपने अंदर absorb कर लेगा जिससे इतनी बड़ी तबाही होगी कि सब कुछ तबाह हो जाएगा तबी ओपन हाइमर इस बात का पता लगाने Albert Einstein के पास पहुंच जाती है ओपन हाइमर आइंस्टाइन को वो थियोरी दिखाता है जिस पर आइंस्टाइन भी वही बात करते हैं कि अगर तबाही हुई तो बहुत बड़े पैमाने पर होगी जिससे दुनिया भी तबाह हो सकती है जिसके बात कहानी शिफ्ट होती है और हमको प्रेजन टाइम में कोट का सीन दिखाये जाता है जहां सब बाते कर रहे होते हैं वही पर लेजली से ओपन हाइमर के बारे में पूछा जाता है वो उने बताता है कि ओपन हाइमर अपने देश के प्रती पूरी तरह से वफादार है जहां ओपन हाइमर भी मौजूद होता है वो उन्हें बताता है कि वो जीन से होटल में मिला करता था जब वो जिन्दा थी पर उसके कम्यूनिस्ट होने की वजह से लुईस उसको फसाना चाता है जहां वो कोट में ये भी बताता है कि जीन ने उससे आगे भी मिलते रहने का प्रॉमिस मांगा था पर उसने जीन से कोई प्रॉमिस नहीं किया और वो फिर कभी जीन से नहीं मिला जिसके बारे में लेजली को भी पता चल चुका था जिसने ओपन हैमर से कहा था कि जीन से मिलना उसके लिए खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि जीन एक कम्यूनिस्ट विचार धारा को फॉलो करती थी इसलिए गवर्मेंट उसको गद्दार समझती थी जिसको सुनकर ओपन हैमर बहुत जादा शौक्ड हो गया था जिसके कुछी दिनों बाद ओपन हैमर को खबर मिलती है कि मानसिक हलत खराब होने के कारण जीन सूसाइट कर चुकी है जिसको सुनकर ओपन हैमर बहुत ज़्यादा दुखी हो गया था ये समय वो था जब ओपन हैमर को उसकी वाइफ किटी ने साहरा दिया ओपन हैमर अंदर से तूट चुका था जिस वजह से वो अपने एटॉमिक बॉम बनाने के प्रोजेक्ट पर भी सही से ध्यान नहीं दे पा रहा था पर एटॉमिक बॉम बनने ही वाला था जहां एक दिन जब सभी साइंटिस्ट उस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे तबी एडवर्ड ने उन्हें हाइडरोजन बॉम बनाने का आइडिया दिया था जो कि एटम से कई हजार गुना ज्यादा पावफुल था पर कोई भी अभी उसके लिए तयार नहीं था लेकिन अपनी रिसर्च और एक्वेशन के जरीए उपन हाइमर ये समझ चुके थे कि अगर हमने हाइडरोजन बॉम बना लिया तो इसके बारे में दूसरे देशों को भी पता चल जाएगा और वो भी इसकी कॉपी करेंगे जिसके चलते अगर वर्ल्ड वार 3 हुई तो पूरी दुनिया तहस नहस हो जाएगी और अब फाइनली वो समय आ गया था जब उनका एटॉमिक बॉम बनकर रेडी हो चुका था और अब उसकी टेस्टिंग की जाती है जिससे इतना बड़ा ब्लास्ट होता है कि वहाँ सब कुछ हिलने लगता है साथ ही उनके हैट्स तक उड़ जाती हैं जिसके रिजर्ट से सब लोग बेहत खुश होते हैं क्योंकि वो अपने प्रोजेक्ट में सक्सेस्फुल हो चुके थे जिसके बाद ये बात प्रेजिडेंट तक पहुँच जाती है और अब ये देखना था कि ये जो बॉम उन्होंने बनाया है ये किस पर गिराया जाएगा क्योंकि वर्ल्ड वार टू के दौरान अमेरिका और रशिया दोनों ही सूपर पावर्स थी पर वहीं जापान भी उनके बीच लड़ रहा था और अमेरिका के सामने सरेंडर नहीं कर रहा था वहां मौजूद ओफिशियल्स कहते हैं कि उनको इस एटॉमिक बॉम का इस्तिमाल वर्ल्ड वार टू में करना चाहिए वहीं वो जापान के कुछ सिटी को पॉंट आउट करते हैं जिसमें से वो दो सिटी हिरोशिमा और नागा साहकी को चुनते हैं पर उपन हाइमर समेथ उसकी टीम का ये कहना होता है कि उन्हें उस बॉम से जापान को सिर्फ दराना चाहिए ना कि तबाह करना चाहिए जिस पर वहां मौजूद सभी लोग ये कहते हैं कि जापान के ना मानने पर हमें इस बॉम का इस्तिमाल उस पर करना चाहिए जिससे वर्ड वार टूर रुख सकती है और साथी अमेरिका की शक्ती का पूरे विश्व को पता चल जाएगा जिसके कुछी दिनों के बाद ओपन हैमर और उनकी टीम एटॉमिक बॉम की टेस्टिंग पर पूरी रिसरच कर लेते हैं और 16 जुलाई 1945 को ट्रिनेटी टेस्ट को शुरू किया जाता है और जैसे ही वो बॉम को ब्लास्ट करते हैं वो इतना बड़ा और घातक ब्लास्ट होता है जिसको कोई भी इंसान अपनी आँखों से नहीं देख पाता जिससे पूरी धरती हिलने लगती है और कुछी देर के लिए सब कुछ सुन पड़ जाता है कई मीलों दूर से भी इस ब्लास्ट को देखा जा सकता था जिससे सभी लोग ओपन हाइमर की बहुत प्रशंसा करते हैं कि आखिर उन्होंने बाकी देशों से पहले इसको बना लिया और अब यूएस गवर्मेंट रेडी थी जापान की इन दोनों सिटीज पर बॉम को गिराने के लिए जिसके बाद 6 और 9 अगस्त को हिरोशिमा और नागा साकी पर अमेरिका के द्वारा एटॉमिक बॉम गिरा दिया जाता है जो काफी तबाही मचा देता है जिससे हजारों लोग मारे जाते हैं जिसके कुछ दिन बाद ओपन हाइमर को स्पीच देने के लिए एक जगा पर बुलाया जाता है जहां ओपन हाइमर अमेरिका की तारीफ करता है और वहां बैठी ओडियंस बहुत खुश नजर आती है पर ओपन हाइमर अंदर से बहुत ज़दा डरा हुआ था वो बहुत ज़दा दुखी था क्योंकि कहीं न कहीं वो ये बात अच्छे से जानता था कि उसकी वजह से ही कई बेगुना लोग मारे गए हैं कई सारे घर और परिवार उजड़ चुके हैं वो हादसा इतना दर्दनाक था कि चाहकर भी ओपन हाइमर उसके बारे में सोचना बंद नहीं कर पाता था जिसके कुछ दिन बाद ओपन हाइमर को यूएस प्रेजिडेंट से मिलने के लिए बुलाया जाता है जहां वो ओपन हाइमर के खूप तारीफ करते हैं साथी प्रेजिडेंट ओपन हाइमर से कहते हैं कि हमें और भी बॉम बनाने होंगे और मैं चाहता हूँ कि इसे तुम और तुम्हारी टीमें मिलकर बनाए पर ओपन हाइमर कुछ खास खुश नहीं दिखता है वो प्रेसिडेंट से कहता है कि भले ही हमने जीत हासिल कर ली हो और World War 2 खतम हो गई हो पर अब हमें इसको यही रोग देना चाहिए क्योंकि बॉम बनाने की होड में बाग की सबी देशों से जगड़ा होना संभव है और अगर ऐसा हुआ तो इस बार लाखो नहीं करोडो लोग मारे जाएंगे जिसका दोशी मैं खुद को मानता रहूंगा जिस पर प्रेजिडेंट उससे कहते हैं कि तुम ऐसा बिलकुल मत सोचो क्योंकि तुमने बस अपना काम किया है तुमने बॉम नहीं गिराया बॉम मैंने गिराया है तो दोशी मैं हुआ ना के तुम इसलिए आगे भी बॉम बनाने का काम चलता रहना चाहिए जिसके बाद क कौन कौन इस प्रोजेक्ट में कैसे कैसे जुड़ा हुआ था और तब हमको पता चलता है कि लूइस नहीं ऐसी सिचुएशन क्रेट की जिससे ओपन हाइमर पर इतना प्रेशर पड़ा कि वो एक ऐसा वेपन बना दे जिससे तबाही होना तै था और लूइस ने ऐसा लगाय जा रहे होते हैं तब ही ओपन हाइमर की वाइफ किटी वहाँ पर आ जाती है जो सब को बता दीती है कि ये सब साजिश लूइस ट्रॉस की है और अंत में ओपन हाइमर को सेक्योरिटी क्लेरंस मिल जाता है उस पर लगे सभी इलजाम हट जाते हैं जिसके बाद कहानी के अंत में वही सीन दिखाया जाता है जब एलबर्ट आइंस्टाइन और ओपन हाइमर के बीच में कुछ बाते होती हैं और ये वो वक्त होता है जब ओपन हाइमर ने आइंस्टाइन को हाइडरोजन बॉम्मिंग के एक्वेशन दिखाई थी जो ओपन हाइमर से ये कहता है कि ये तबाही का एक बहुत बड़ा रूप ले सकती है तो तुम कोशिश करना कि ये सब रुख जाए जिस पर ओपन हाइमर एलबर्ट आइंस्टाइन से कहता है कि जब मैं आपके पास ये एक्विशन लेकर आया था तब हम दोनों को पता था कि इससे दुनिया तबाह हो सकती है जिस पर आइंस्टाइन हां में जवाब देते हैं और वहां से चले जाते हैं असल में ओपन हाइमर को पहले ही पता चल चुका था कि हाइडरोजन पावर भी अस्तित्व में आएगी साथी में वो ये भी जानता था कि अगर वो अस्तित्व में आई तो दुनिया तबाह हो सकती है और तब ही ओपन हाइमर को ये महसूस होने लगा था कि वो एक प्लेन में है और खुद ही इस दुनिया को तबाह कर रहा है जिसके साथ ये फिल्म यहां पर खत्म हो जाती है वैल ये एक ऐसे टॉपिक पर बेस्ट फिल्म है जिस पर बात करना या फिर चर्चा करना बहुत जरूरी है क्योंकि किसी भी मसले का हल वोर नहीं है ये प्रित्वी बहुत सुंदर है जिसके बरबाद होने का कारन सच में हम इनसान है वैल ये नफरत और जंग को रोकने का तरीका क्या है ये तो मुझको नहीं पता लेकिन अगर आपको ये फिल्म पसंद आई हो तो प्लीज अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए बाकी आज की वीडियो में तो बस इतना ही लेकिन हम फिर से जरूर मिलेंगे और वो भी एक और नई इंट्रेस्टिंग कहानी के साथ लेकिन तब तक के लिए धन्यवाद